नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। सीबीआई ने जारी किया स्पष्टीकरण, किसी भी आकार के पापड़ पर जीएसटी, सोयाबीन तेल गिरा, फल्ली बढ़ा, 50 टीन की गिरावट। मांग बढ़ने के कारण चाय पत्ती के दाम में बढ़त दर्ज की जा रही है। शहर में चाय पत्ती के दाम प्रति किलो पच्चीस रुपए तक बढ़े हैं। दुर्गा पूजा को देखते हुए देश भर में चाय पत्ती की मांग बढ़ी है। दुर्गा पूजा के दौरान 10 दिन तक मार्केट बंद रहता है, इसलिए लोग अभी से ऑर्डर कर रहे हैं। शहर में आसाम पीढ़ी 325 से 375, आसाम बीओपी 330 से 380, डुअर्स पीढ़ी 250 से 300 और डुअर्स बीओपी 255 से 305 रुपए प्रति किलो बिक्री है। Bureau report, BCN news. स्थानीय सराफा बाजार में बुधवार को सोना 70 की तेजी के साथ अड़तालीस हजार नौ सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया। वहीं चांदी तीन सौ रुपए टूटकर सैंतीस हजार तीन सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर आ गई। इससे पिछले कारोबारी सत्र में सोना अड़तालीस हजार आठ सौ तीस रुपए प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ था। पिछले कारोबारी सत्र में चांदी सैंतीस हजार पाँच सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर बंद हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरावट के साथ 1,811 डॉलर प्रति औंस पर बोला गया। वहीं चांदी तेईस दशमलव बयासी डॉलर प्रति औंस पर लगभग अपरिवर्तित रही। Bureau report, BCN news. त्योहारों का मौसम शुरू होने के बाद भी खाद्य तेलों में घटबढ़ जारी है। अभी यहाँ सोयाबीन तेल की कीमतों में पचास रुपए प्रति टीन की गिरावट आई है। वहीं फली तेल में पचास रुपए की बढ़ोतरी हुई है। पिछले माह तक एक ही कीमत में बिकने वाले तेलों में अभी फिर से 100 से 150 रुपए टीन का अंतर आ गया है। सोयाबीन की अच्छी फसल की संभावना के चलते यह गिरावट देखी जा रही है। 2400 से 2420 रुपए प्रति टीन चल रहा तेल अभी 2350 से 2370 रुपए प्रति टीन पर आ गया है। 2400 से 2420 रुपए चलने वाला फली तेल 2460 से 2480 रुपए प्रति टीन पहुंच गया है। किलो में देखें तो 155 से 160 चलने वाला सोयाबीन तेल अभी एक रुपए प्रति किलो पर आ गया है। फली तेल बढ़कर एक सौ सैंसठ रुपए प्रति किलो पर पहुंच गया है। Bureau report, BCN news. पापड़ देश में कहीं भी किसी भी नाम से जाना जाता हो उस पर जीएसटी नहीं लगती है। साथ ही उसके आकार के आधार पर कर की दरें अलग-अलग नहीं होती है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने यह स्पष्टीकरण जारी किया है। सीबीआई का यह स्पष्टीकरण उद्योगपति हर्ष गोयनका के ट्वीट के बाद आया है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा था कि गोल आकार के पापड़ को जीएसटी से छूट है, जबकि वर्गाकार पापड़ पर शुल्क लगता है। आरपीजे एंटरप्राइज के चेयरमैन गोयनका ने लिखा कि आपको पता है कि गोल आकार के पापड़ पर जीएसटी से छूट है, जबकि वर्गाकार पापड़ पर माल एवं सेवा कर लगता है। Bureau report, BCN news. देश में जीएसटी कलेक्शन लगातार दूसरे महीने एक लाख करोड़ रुपए के पार रहा है। वित्त मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन अगस्त में एक लाख बारह हजार करोड़ रुपए से अधिक रहा, जो 2020 के अगस्त महीने के मुकाबले करीब तीस फीसदी अधिक है। वित्त मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन अगस्त में एक लाख बारह हजार करोड़ रुपए से अधिक रहा, जो 2020 के अगस्त महीने के मुकाबले करीब तीस फीसदी अलग है। जीएसटी कलेक्शन लगातार दूसरे महीने एक लाख करोड़ रुपए से अधिक है। अगस्त 2021 में ग्रॉस जीएसटी रेवेन्यू एक लाख बारह हजार बीस करोड़ रुपए है, जिसमें सीजीएसटी के बीस हजार पाँच सौ बाईस करोड़ रुपए, एसजीएसटी के छब्बीस हजार छह सौ पाँच करोड़ रुपए, आईजीएसटी के छप्पन हजार दो सौ सैतालीस करोड़ रुपए और सेस के आठ हजार छह सौ छियालीस करोड़ रुपए है। हालांकि अगस्त में वसूली गई रकम जुलाई 2021 के एक लाख सोलह हजार करोड़ रुपए से कम है। Bureau report, BCN news. खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। सीबीआई ने जारी किया स्पष्टीकरण, किसी भी आकार के पापड़ पर जीएसटी। सोयाबीन तेल गिरा, पल्ली पड़ा, 50 टीन की गिरावट। बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।